अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं Farzana Memon आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ स्पेशल सर्दियों की रेसिपी, Chicken Corn Soup की रेसिपी लेके आई हूँ जो हमारे घर में अक्सर बनता है। आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही सिंपल सी सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो आइए चलते हैं रेसिपी की तरफ और आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपके घर में चिली सॉस नहीं है तो आप लोग को चिली सॉस घर में किस तरीके से बनाना है। चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने तीन गिलास पानी डाला है पतीले के अंदर और इसके अंदर मैं थोड़ा सा नमक शामिल कर रही हूँ और इसके अंदर मैंने रखी है एक अदद बोटी। आपका सूप जितना हो आप उस हिसाब से चिकन कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर चिकन नहीं हो तो भी आपको ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें चिकन डालें, लेकिन ये सूप चिकन के बिना भी बहुत ही अच्छा बनता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पानी जोश खा चुका है और चिकन हमारा अच्छे से गल गया है। तो आपको भी चिकन को देख लेना है कि गला है या नहीं गला है, क्योंकि आगे चिकन को कहीं पे भी हमें गलाना नहीं है। इतना गल जाए कि इसका जो है बोटी हमारी नरम हो जाए, इसको हम आसानी से इसका रेशा कर सकें। तो आप देखें चिकन हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है और पानी हमारा जोश खा चुका है। ये यखनी है जो चिकन जिसमें हमने उबाला था, चिकन मैंने निकाल लिया है और इस यखनी में ही मैं कॉर्नफ्लावर शामिल करूंगी। यहाँ पर मैंने दो चम्मच भर कर कॉर्नफ्लावर ले लिया है और सादे पानी के साथ इसे मैं फेंट लूँगी। अगर मैं इसे डायरेक्ट इसमें शामिल कर दूंगी तो इसके अंदर गिठाने पड़ जाएंगी। अगर आप अक्सर आप लोग जो सूप बनाते हैं घर के अंदर तो आप लोगों को यही शिकायत होती है कि कॉर्नफ्लोर जो है वो गुठलियाँ क्यों बन जाती है। तो गुठलियाँ बनने की यही वजह होती है कि आप लोग गर्म पानी के अंदर डाल देते हैं या पानी सादे में हल करके डालने के बाद आप लोग चमचा नहीं चलाते हैं तो उसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने जिस वक्त उसे शामिल किया है कॉर्नफ्लोर पानी में मिला के, तो उस वक्त भी मैंने इसमें चमचा बहुत अच्छी तरीके से चलाया है। तो यहाँ पर आपको भी अच्छी तरीके से चमचा चलाते जाना है और पानी में कॉर्नफ्लोर पक जाएगा तो फिर आप चमचे को छोड़ दीजिए। और यहाँ पर मैंने काली मिरियाँ डाली है और मुझे थोड़ा पानी कम लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा पानी और शामिल कर दिया है। तो यहाँ पर हमारी यखनी जो है वो अच्छे तरीके से पक जाएगी। तो यहाँ पर आप देखें कॉर्नफ्लोर मैंने डालने के बाद, कॉर्नफ्लोर डालने के बाद मैं इसके अंदर आप नमक चख रही हूँ। ये पक चुका है, इसके बाद नमक चख रही हूँ तो नमक बराबर है, क्योंकि मैंने यखनी के अंदर नमक डाल चुकी थी ताकि चिकन पे भी हमारा नमक लग जाए। तो यहाँ पर मैंने एक अदद अंडा ले लिया है। अंडे को बहुत अच्छी तरीके से हम फेंट लेंगे। ऐसे ही अंडा नहीं डालेंगे क्योंकि हम ऐसे ही डाल देंगे तो इसके बड़े-बड़े पीस रह जाएंगे और हमारे सूप को कवर नहीं करेगा। अंडा डालते वक्त भी आपको बहुत अच्छी तरीके से इसमें गोल गोल चमचा घुमाना है ताकि अंडे के जो है वो छोटे-छोटे रेशा हो जाए और हमारा सूप जो है पूरा कवर हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से इसमें अंडा हमारा रेशे बन चुके हैं बारीक बारीक, पूरे सूप को हमारे उसने कवर कर लिया है। यहाँ पर मैंने चिकन का रेशा कर लिया था और चिकन आप देख सकते हैं कि कितनी गल गई है। इस चिकन को भी हम इसी सूप के अंदर शामिल कर देंगे और इसे हम घुमा लेंगे। अगर चिकन ना हो तो परेशान होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आप बगैर चिकन के भी इसे बना सकते हैं और इसका जायका बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमारा सूप जो है वो तैयार हो चुका है और आप देख सकते हैं कि कितना झटपट इस सूप को हमने तैयार किया है। तो यहाँ पर मैंने सुरका ले लिया है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पिसी हुई लाल मिर्चें। वो डालने से आपका चिली सॉस जो है वो घर के अंदर तैयार हो जाएगा। तो ये हमारा चिली सॉस तैयार हो चुका है। अगर आप लोग के पास ना हो तो आप भी इसी तरीके से चिली सॉस को तैयार कर सकते हैं। तो इसे हमने साइड पे रख दिया और अब हम बना रहे हैं ग्रीन चिली सॉस। तो ग्रीन चिली सॉस बनाने के लिए हमें हरी मिर्चों की ज़रूरत है। मैंने तीन अदद हरी मिर्चें ली और बारीक बारीक काट लूँगी। और आपने ये बात का याद रखनी है कि आपको इसे एक घंटे पहले बना के रख देना है ताकि मिर्चियाँ जो हैं वो हमारी नरम हो जाएं सुरके के अंदर और इसकी खटास और इसकी तेज़ीपन जो है वो बहुत ही मज़े का लगता है। जब मिर्चियाँ नरम हो जाती हैं तो उसके साथ खट्टी खट्टी बहुत ही सूप के साथ अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे सुरके के अंदर भिगा दिया है और कुछ देर के लिए इसे रख दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा ज़बरदस्त सा सूप तैयार हो चुका है। इसके अंदर मैंने एक अंडा बॉईल किया है और उसके मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए, वो भी मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ऊपर से छिड़क रही हूँ इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्चें और यहाँ पर है हमारा चिली सॉस तैयार, तो वो भी मैं इसके अंदर शामिल करूँगी। यहाँ पर मैंने शामिल किया है सोया सॉस, थोड़ा सा हमने इसमें सोया सॉस डाल दिया और इसके साथ ही मैं थोड़ा डालूंगी चिली सॉस जो हमने घर में तैयार किया था वो चिली सॉस मैंने इस पर डाल दिया है। अब यहाँ पे शामिल कर रही हूँ जो मैंने ग्रीन चिली सॉस बनाया है उसे। तो आपकी मर्ज़ी है, आप मिर्ची कम डालें या ज़्यादा डालें। अगर आप लोग ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डाल दीजिए, मैंने इसमें थोड़ी कम डाली है। तो यहाँ पर हमारा मज़ेदार सा Chicken Corn Soup तैयार हो चुका है। तो आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है और ज़रूर इस सूप को पीना है। और ये बहुत ही आसान तरीके से हमने बनाया और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाया है जो झटपट बन गया है, आप देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।